नमस्कार, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा नौवीं की एक कविता yamraj ki disha की व्याख्या करेंगे। इस कविता के कवि चन्द्रकान्त देवताले जी हैं और इस कविता में यहाँ पर कवि ने अपनी माँ के एक कथन को, जो उनकी माँ ने कहा था कि दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, उस कथन के आलोक में वर्तमान समय का बड़ा विभत्स परंतु सत्य चेहरा प्रस्तुत किया है। यानी माँ ने जो कहा था कि दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, उस प्रसंग के माध्यम से वर्तमान स्थिति का अवलोकन करने का प्रयास किया है। तो वीडियो शुरू करने के से पहले एक निवेदन, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। yamraj ki disha। यमराज मृत्यु के देवता को कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि हमारे जो बुजुर्ग वगैरह होते हैं वो अपने बच्चों को संस्कार देते हैं और कवि की माताजी ने भी उनको संस्कार दिया था बचपन में ही कि कभी भी दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, क्योंकि दक्षिण की जो दिशा है वो यमराज की दिशा मानी जाती है। बच्चों को इस प्रकार से बताया जाता है कि अगर दक्षिण में आप पैर करेंगे, सोएंगे दक्षिण में पैर करके, तो यमराज हैं वो रुष्ट हो जाएंगे, गुस्सा हो जाएंगे। तो यहीं से कविता शुरू होती है। मां की ईश्वर से मुलाकात हुई या नहीं कहना मुश्किल है, पर वह जताती थी जैसे ईश्वर से उसकी बातचीत होती रहती है। कवि कहते हैं कि मेरी माताजी से ईश्वर की मुलाकात हुई है नहीं हुई, वो पक्के तौर पर नहीं कह पाता कि हो सकता है हुई भी हो और नहीं भी हुई हो, लेकिन जो कवि की माताजी इस प्रकार से जताती थी, इस प्रकार से बताने का प्रयास करती थी जैसे कि ईश्वर से उसकी लगातार बात होती रहती है। यानी इस प्रकार के प्रसंग सुनाती थी कि भगवान नाराज हो जाएंगे, तो इससे यही साबित होता था कि हो सकता है उसकी मुलाकात भगवान से हुई हो या वो भगवान से बातचीत करती हो और उससे प्राप्त सलाहों के अनुसार जिंदगी जीने और दुख बर्दाश्त करने का रास्ता खोज लेती है। और भगवान जो सलाह देते हैं, कवि कह रहे हैं कि जो भगवान, जैसे ऐसा लगता कि माता जी की बातचीत ईश्वर से होती रहती है और भगवान जो सलाह देते हैं उसके अनुसार वो अपनी जिंदगी जीती है और जिंदगी में जो भी दुख आते हैं उनको बर्दाश्त करने का, सहन करने का रास्ता वो खोज लेती है।
माँ ने एक बार मुझसे कहा था, दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, वह मृत्यु की दिशा है। माँ अपने बेटे को समझाया था, चंद्रकांत देवताले यानी कवि को कहा था माँ ने कि दक्षिण की तरफ पैर करके मत सोना, वो मृत्यु की दिशा है। मृत्यु यानी यमराज की दिशा है और यमराज को क्रुद्ध करना बुद्धिमानी की बात नहीं है। और जो है दक्षिण दिशा में यमराज विराजमान होते हैं, ये उनकी दिशा है। और यमराज को गुस्सा करना, क्रुद्ध करना, क्रोध दिलाना, ये कोई भी समझदारी की बात नहीं है। कवि कहता है कि तब मैं छोटा था और मैंने यमराज के घर का पता पूछा था। कवि कह रहे मैं छोटा था, नादान था और मैंने माता से पूछा था कि यमराज का घर कहाँ पर है, उसके घर का पता मैंने पूछ लिया था। उसने बताया था, यानी माताजी ने बताया था, तुम जहां भी हो वहां से हमेशा दक्षिण में, कि तुम जहां पर भी खड़े हो, जहां पर भी हो, उससे हमेशा जो दक्षिण दिशा है वहां पर यमराज का घर है, मृत्यु के देवता का घर है दक्षिण दिशा में। मां की समझाइश के बाद दक्षिण दिशा में पैर करके मैं कभी नहीं सोया। कवि कहता कि मैं जब मां ने मुझे समझाया तो उसके बाद उसका इतना असर हुआ कि मैं कभी भी दक्षिण दिशा में पैर करके कभी नहीं सोया। और इससे इतना फायदा जरूर हुआ कि दक्षिण दिशा पहचानने में मुझे कभी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। कवि कहता कि और कुछ हुआ हो या नहीं हुआ, लेकिन इतना फायदा मुझे जरूर हुआ माँ की समझाइश के बाद कि मुझे कभी भी जो दक्षिण दिशा पहचानने में कभी भी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। यानी मुझे हमेशा एक दिशा का भान रहता था कि दक्षिण दिशा किस साइड में है, किस दिशा में है। मैं दक्षिण में दूर दूर तक गया और हमेशा मुझे माँ याद आई। और जब कवि बड़ा हो गया और जब वो इधर उधर यात्राएं करने लगा तो कवि कहता मैं <laughs> दक्षिण दिशा में बहुत दूर दूर तक गया, मुझे हमेशा माँ याद आ गई। दक्षिण को लांग लेना असंभव नहीं था, दक्षिण को लांग लेना संभव नहीं था। होता छोर तक पहुंच पाना तो यमराज का घर देख लेता। कवि कह रहा कि क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पृथ्वी गोल है और कोई भी दक्षिण दिशा में जैसे आप चलते हैं तो फिर लौटकर फिर वहीं पर आ जाते हैं। तो इसी के लिए बोला है कि कवि ने कि दक्षिण को लांग लेना संभव नहीं था, यानी दक्षिण का कोई अंतिम छोर नहीं था और कोई भी किनारा होता, छोर यानी किनारा।
और अगर उसका कोई किनारा होता तो मैं जरूर यमराज का घर देखकर आ जाता। पर आज जिधर पैर करके सो वही दक्षिण दिशा हो जाती है। सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी एक साथ अपनी दहकती आंखों सहित विराजते हैं। लेकिन कवि आज के संदर्भ में कहता है, वर्तमान परिस्थितियों की समीक्षा करता है माताजी के कथन के परिप्रेक्ष्य में। वो कहता है कि आज जिधर भी पैर करके सो, आप पूर्व में पैर करिए, पश्चिम में करिए, उत्तर में करिए, दक्षिण में करिए, वही दक्षिण दिशा हो जाती है। कि वही जो है यमराज की दिशा हो जाती है, दक्षिण की दिशा हो जाती है। यहाँ पर जो उसने आज का जो है संदर्भ वो लिया है कि यमराज क्या, यानी भ्रष्ट, शोषक, अत्याचारी और दूसरों को पीड़ा पहुंचाने वाला जो लोग है वही आज के जमाने के यमराज हैं। और ऐसे लोग आपको हर दिशा में मिल जाएंगे और उन भ्रष्ट लोगों के सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं, यानी वो यमराज की तरह हैं और उनके सभी दिशाओं के अंदर आलीशान महल हैं, बहुत बड़े बड़े महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आंखों के साथ विराजते हैं। और वो सभी उन महलों के अंदर, बड़ी बड़ी कोठियों के अंदर भ्रष्ट तरीके से इकट्ठे किए धन के साथ और अपनी दहकती आंखों के साथ वे एक साथ सभी में विराजते हैं, यानी रहते हैं। माँ अब नहीं है और yamraj ki disha भी अब वह नहीं रही जो माँ जानती थी। और अंत में कवि कहता है कि माँ अब नहीं रही है, यानी माँ की मृत्यु हो चुकी है, वो यमराज के पास जा चुकी है, लेकिन yamraj ki disha भी अब वह नहीं रही जो माँ जानती थी। यानी जो माँ को पता था कि yamraj ki disha दक्षिण में है, लेकिन वर्तमान समय में उसके संदर्भ बदल चुके हैं। आज भ्रष्टाचारी, अन्यायी जो लोग हैं वो हर दिशा में विराजमान हैं, जो दूसरों को कष्ट पहुंचाते हैं और यमराज की तरह ही कष्टकारी हैं। तो ये कविता थी, आशा है आपको समझ में आई होगी और अगर ये अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।